नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल पर। मित्रों, आज हम बात करेंगे वाटरप्रूफिंग की तीसरी विधि के बारे में। जी हाँ दोस्तों, पहले हम दो विधियों के बारे में बात कर चुके हैं। अगर वो वीडियोस आपने नहीं देखे हैं तो उनका लिंक आपको आई बटन और डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, और हो सके तो उन दोनों को मैं अपनी एंड स्क्रीन में भी डाल दूंगा। इस वीडियो में हम बात करेंगे कि black japan paint से वाटरप्रूफिंग कैसे की जा सकती है। मित्रों, यह विधि मार्केट में कोल्टार के बाद सबसे फेमस है। एक्चुअली ये paint कोल्टार पर ही बेस्ड है, बट हम इसे सीधा कोल्टार नहीं कह सकते हैं। यह होता तो paint ही है, लेकिन इसमें कुछ कंपोनेंट्स बिट्यूमेन के भी होते हैं, इसलिए हम इसे bituminous paint के नाम से भी जानते हैं। मित्रों, कई लोगों के मन में सवाल आता है कि इसे हम black japan paint क्यों कहते हैं। तो फ्रेंड्स, इसके नाम में जापान इसलिए है क्योंकि इसका ओरिजिन जापान में हुआ था, तो जापान से black japan नाम पड़ गया। और ब्लैक इसे इसलिए कहते हैं क्योंकि इसका रंग काला होता है, तो काले से ब्लैक हो गया और कंट्री से जापान हो गया, इसलिए black japan. अब थोड़े इसके एडवांटेज के बारे में बात कर लेते हैं। मित्रों, ये RCC और स्टील पर अच्छा चिपकता है, मतलब इसकी एडहेसिव पावर बहुत अच्छी है। दोस्तों, इसका दूसरा फायदा है कि ये बहुत टफ होता है, मतलब बड़ा स्ट्रॉन्ग होता है। दोस्तों, इसका तीसरा फायदा है कि ये फ्लेक्सिबल होता है। फ्लेक्सिबल होने के कारण जो हमारा एक्सपेंशन और कॉन्ट्रेक्शन होता है, यह उसको सहन कर लेता है। इसका चौथा फायदा है कि इसे सूखने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता, मतलब फास्टर ड्राइंग होता है। मित्रों, वैसे तो black japan paint का उपयोग लकड़ी की वाटरप्रूफिंग के लिए ज़्यादा किया जाता है, लेकिन हम इसे RCC में भी उपयोग कर सकते हैं। मैं एक उदाहरण देता हूँ आपको, उससे आपको इसकी ड्यूरेबिलिटी का अंदाज़ा लग जाएगा। मित्रों, आपने फोर्ड कंपनी का नाम सुना होगा, वो बहुत पहले अपनी गाड़ियों पर इसी paint का उपयोग करती थी। जब तक नाइट्रोसेल्यूलोस लेकर्स नहीं आए थे तब तक गाड़ियों पर इसी का इस्तेमाल किया जाता था। यह एक मल्टीपर्पज़ paint है जिसे कई सारी चीज़ों के लिए काम लिया जाता है, जैसे टर्माइट प्रूफिंग, वाटर प्रूफिंग, किसी मेटल को कोरोजन रेजिस्टेंट बनाना हो, मतलब इसे हर जगह इस्तेमाल किया जा सकता है। सबसे बड़ा फ़ायदा इसका यह है कि ये बहुत सस्ता है और रेडी टू यूज़ मिलता है, मतलब खरीदो और खोल कर लगाओ, इसमें कोई फालतू हेडेक करने की आवश्यकता नहीं रहती। सिंपल एक ब्रश चाहिए होता है और कोई भी व्यक्ति इसे लगा सकता है। उसके अलावा इसे कहीं ढूंढने की जरूरत नहीं पड़ती, ये कोई छोटी मोटी दुकान पर भी आसानी से अवेलेबल हो जाता है। यहाँ तक कि कई छोटे गाँव में भी यह बड़ी आसानी से मिल जाता है। मित्रों, मेरी सलाह आपको यही रहेगी कि यदि आप footing की और foundation की वाटरप्रूफिंग के लिए ज़्यादा पैसा खर्चा नहीं करना चाहते तो आप इसे लगा सकते हैं। इसके ज़्यादातर फ़ायदे ही है। अब हम बात कर लेते हैं इसे लगाना कैसे है। तो मित्रों, वैसे तो इसका प्रोसेस बड़ा सिंपल है, लेकिन कुछ मैं आपको बातें बता देता हूँ जिससे यदि कोई इसको लगा रहा है तो उसे जान लेना बड़ा आवश्यक है, ताकि इसका हंड्रेड परसेंट असर आपको देखने को मिले। तो मित्रों, सबसे पहले तो हमें हमारी RCC के सरफेस के लूज पार्टिकल्स हटा लेने हैं। उसके लिए हमें करना क्या है फ्रेंड्स, मित्रों, सबसे पहले तो आपको अपने RCC की जो सरफेस है उसे प्लेन कर लेना है। मतलब आप ये मान लीजिए कि जो हमारा सफाई करने का पैटर्न है वो सेम टू सेम ही रहेगा, लेकिन फिर भी मैं आपको शॉर्ट में एक बार बता देता हूँ। तो पहले तो दोस्तों सरफेस को प्लेन कर लेना है ग्राइंडर या छन्नी हथौड़ी की सहायता से। उसके बाद हमें स्टील की ब्रश लेनी है और RCC की सरफेस को अच्छी तरह रगड़ लेना है। रगड़ लेने के बाद उस पर अच्छी तरह झाड़ू मार देना है। झाड़ू मार देने के पश्चात उसे अच्छी तरह पानी से धो लेना है, ताकि जो हमारे लूज पार्टिकल्स रह गए होंगे उस पर वो पानी से बहकर निकल जाएंगे। मतलब यदि आपने मेरी पिछली दो वीडियोस देखी होगी तो वैसा ही प्रोसेस आपको इसमें फॉलो करना है।
फिर इसे सूखने देना है, मतलब इसे लगाने से पहले चेक कर लें कि RCC में बिल्कुल नमी ना हो। ऊपर से आपको जो भी क्यूरिंग करनी है वो पहले ही कर लें, क्योंकि इसके लगने के बाद आप क्यूरिंग नहीं कर सकते हैं। मित्रों, ये सब हो जाने के बाद आपको इसका पहला कोट अप्लाई करना है। ध्यान दीजिएगा दोस्तों, आपको डायरेक्शन चेंज कर करके कोट अप्लाई करने हैं और हर कोट के बीच में चार से छः घंटे का गैप देना है ताकि paint आसानी से सूख जाए। अपोजिट डायरेक्शन में paint करने का मतलब है कि यदि आप पहले हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में paint कर रहे थे तो फिर आपको दूसरा कोट वर्टिकल डायरेक्शन में लगाना है, और यदि आप वर्टिकल डायरेक्शन में कर रहे थे तो हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में लगाना है। आप footing और foundation की वाटरप्रूफिंग करने के लिए दो से तीन कोट अप्लाई कर सकते हैं। मित्रों, एक बात का अवश्य ध्यान रखना कि जो भी पार्ट आपका मिट्टी के कांटेक्ट में होगा, मतलब जो भी पार्ट मिट्टी में धंसा हुआ होगा, वहां तक तो वाटरप्रूफिंग करनी ही है, और हो सके तो plinth beam तक भी वाटरप्रूफिंग कर दें। मित्रों, अब बात करते हैं इसके नुकसान क्या है। तो दोस्तों, इसका नुकसान बस एक ही है कि इसकी उम्र इतनी ज़्यादा नहीं होती, मतलब ये ज़्यादा समय तक टिका नहीं रहता। मैक्सिमम पाँच सात या दस साल मान लीजिए, इतनी ही इसकी लाइफ होती है। यही इसका एकमात्र नुकसान है, बाकी इसका कोई नुकसान नहीं है। अगर कोई व्यक्ति वाटरप्रूफिंग पर एक्स्ट्रा पैसा नहीं लगाना चाहता तो उसके लिए ये बहुत बेटर ऑप्शन है। तो मैं तो आपसे यही कहना चाहूँगा कि यदि आप वाटरप्रूफिंग पर थोड़े पैसे खर्च कर सकते हो तब तो इसको अवॉइड करें, लेकिन यदि आप चाहते हैं कि सस्ता सा काम हो जाए और हमें इतना खर्चा नहीं करना पड़े तो ये सबसे बेस्ट ऑप्शन है। आप कम से कम वाटरप्रूफिंग को अवॉइड करने से बढ़िया इसे ज़रूर करवा लीजिएगा। और जो लोग बहुत बेहतरीन वाटरप्रूफिंग करवाना चाहते हैं उनके लिए वीडियोस आने वाली है, उसमें मैं वाटरप्रूफिंग के और भी बेहतर तरीके बताऊंगा, इसलिए चैनल पर बने रहें। और वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। तो दोस्तों, मिलेंगे आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।